हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Supriya Kitchen TV पे। चलिए आज हम एक नया रेसिपी बनाने जा रहे हैं। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। चलिए इसके लिए क्या क्या लगता है देख लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से पके हुए टमाटर लिया हुआ है। देखिए कितना लाल लाल टमाटर है ना। देखिए उसके बाद मैंने यहाँ पे जो इडली मेकर है वो लिया हुआ है और इसमें जो टमाटर है इसमें रख लेती हूँ एक एक करके। देखिए चार रख रही हूँ, दो साइड दो लिया हुआ है मैंने यहाँ पे, एक एक करके यहाँ पे रख लिया हुआ है। चलिए अब इसको स्टीम कर लेते हैं बढ़िया तरीके से। देखिए बहुत ही सिंपल रेसिपी है। देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पानी को बॉईल होने के लिए रखा था। चलिए एक एक करके इसमें रख लेते हैं सभी को। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, कितने लाल लाल टमाटर है। चलिए इसको छः सात मिनट के लिए अच्छे से स्टीम होने के लिए रखेंगे। देखिए यहाँ पे छः सात मिनट हो चुके हैं। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं गैस को ऑफ करके। देखिए कितना बढ़िया सा जो हमारा टमाटर है वो अच्छे सा स्टीम हो चुका है, अच्छे सा पक चुका है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं एक एक करके। देखिए मैंने यहाँ पे आठ टमाटर को दिखाया था आपको, फिर यहाँ पे मैंने दो टमाटर कम कर लिया हुआ है क्योंकि चार टमाटर से भी आप बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे छः टमाटर लिया हुआ मैंने यहाँ पे। देखिए इसमें दो ही रखा हुआ है, नीचे का जो है आप चाहे तो आप अगर आपके घर में ज़्यादा लोग हैं तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो मिनट के लिए थोड़ा सा इसको ठंडा होने के लिए रखा था। देखिए थोड़ा और भी गर्म है, ज़्यादा गर्म हो चुके हैं। देखिए हाँ धीरे से निकाल लेते हैं, हाथ जल जाएगा इसका। ठंडा होने के बाद इसका जो ऊपर का छिलका है आप निकाल लीजिए। आप चाहे तो आप वैसा भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे छिलका निकाल लेती हूँ इसका। देखिए बढ़िया तरीके से धीरे से निकालना होगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, ऐसे ही खाने का भी मन कर रहा है ना। बिल्कुल लाल लाल टमाटर जैसे लड्डू जैसे दिख रहे हैं ना, मोतीचूर लड्डू जैसे सॉफ्ट और स्मूथ लड्डू जैसे। देखिए अच्छे से इसका छिलका निकाल लेते हैं सभी टमाटर की। देखिए अच्छे से छिलके निकाल लेते हैं सभी चीज़ टमाटर के। देखिए मैंने यहाँ पे टमाटर के सभी छिलके निकाल लिया हुआ है। जो ऊपर का जो ग्रीन हिस्सा है उसे निकाल लेते हैं, जो ऊपर का जो थोड़ा सा देखिए इसे कट करके साइड में कर लेते हैं। देखिए अच्छे से कट कर लीजिए, आप चाहे तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक टमाटर में चार चार टुकड़े कर ले कर लेती हूँ। इसको ऊपर का जो भाग है वो निकाल कर देखिए अच्छे से कट कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, नहीं तो आप वैसे भी बना सकते हैं छोटे छोटे टुकड़े करके। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से छोटे छोटे टुकड़े किया हुआ है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, प्यूरी बन रहा है इसका। चलिए अब इसे अच्छे से हम बना लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखा हुआ है, उसमें दो चम्मच जितना जो है तेल डाल चुकी हूँ और उसके बाद थोड़ा सा जीरा और राई डालने के बाद और थोड़ा सा फ्राई हो जाने के बाद हमने यहाँ पे करी पत्ता लिया हुआ है। देखिए फ्रेश करी पत्ता लिया हुआ है मैंने यहाँ पे, इसे भी डाल लेती हूँ। डालने के बाद उसे भी अच्छे से थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैंने यहाँ पे एक प्याज को बारीक सा कट कर लिया हुआ है। इसे भी अच्छे से पका लेती हूँ थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक। देखिए अच्छे से भूनना होगा आपको इसको, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक, थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक। देखिए अच्छे से गैस को लो मीडियम रखकर इसको अच्छे से भूनना होगा आपको। देखिए यहाँ पे हो चुके हैं, पाँच मिनट मैंने यहाँ पे भून लिया हुआ है, अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुके हैं जो हमारा प्याज है। चलिए अब इसमें मसाला ऐड कर लेते हैं।
देखिए, मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच जो है हल्द डाला हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला एक छोटी चम्मच और उसके बाद मैंने एक छोटी चम्मच जो है धनिया पाउडर डाला हुआ है और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर लिया हुआ है। देखिए, आप जितना तीखा खाते हैं आप उतना ही इस्तेमाल करना होगा आपको। सभी चीज़ों को अच्छे से फिर से भूनना होगा आपको ताकि जो मसाले डाले हुए हैं हमें अच्छे से मिक्स हो सके। देखिए, आपके पास अगर मैगी मसाला, मैजिक मसाला है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया हुआ है। थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसे दो मिनट के लिए पका लेते हैं। देखिए, यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं। चलिए, इसमें हम जो टमाटर कट कर लिया था इसमें डाल लेते हैं। देखिए, अच्छे सा बढ़िया सा तरीके से हम इसमें टमाटर डाल लेते हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप इसको करी भी कह सकते हैं। आप तो बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा जो टमाटर की सब्ज़ी है वो बन के रेडी हो रहा है। चलिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, थोड़ा इसको और थोड़ा सा हम इसमें चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि चीनी डालने से क्या होता है ना, और भी टेस्टी बनेगा और भी स्वादिष्ट बनेगा। इसीलिए अगर आपको चीनी पसंद नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, हमें थोड़ा सा गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो इसको दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। देखिए, यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, अच्छे से पक चुका है। देखिए, कितना अच्छा सा ग्रेवी भी छूटा हुआ है, कितना अच्छा सा बढ़िया तरीके से हमारा जो टमाटर है सॉफ्ट और कितना बढ़िया तरीके से बना हुआ है ना। देखिए, आप इसको किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, राइस या रोटी किसी के साथ। हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे फ्रेश धनिया पत्ता लिया हुआ है। अच्छे से सभी चीज़ों को फिर से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, दो मिनट के लिए पका लेते हैं ऐसे ही बिना ढककर ढके हुए। देखिए, अच्छे से बढ़िया सा हमारा जो सब्जी है वो बन के रेडी हो चुका है। टमाटर का प्यूरी कह सकते हैं, कितना बढ़िया ग्रेवी कह सकते हैं। चलिए अब गैस को ऑफ कर लेते हैं। गैस को ऑफ करेंगे, सर्विंग के लिए ले लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे राइस लिया हुआ है, वाइट राइस लिया हुआ है, यहाँ पे बाजरे की रोटी और थोड़ा सा प्याज भी लिया हुआ है साथ में, जो हमें टमाटर की सब्जी बनाया था। इसमें देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। आप चाहे तो चपाती या रोटी किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर कोई रेसिपी चाहिए तो वो भी हमें कमेंट करके बताइए। कितना बढ़िया लग रहा है ना, आप दोपहर को बना सकते हैं या सुबह बना सकते हैं या फिर रात के डिनर के लिए भी आप बना सकते हैं ऐसी सब्जी। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। आप सभी को नमस्कार।